दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे जानवरों के बारे में बताने वाले हैं जिनका जनम एक्ष्ट्रा बॉडी पार्ट के साथ हुआ तो अगर आप जानना चाहते हैं इन बेहदी वीचित्र और हैरतंगे जानवरों के बारे में तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना क्योंकि बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो इस तरह के जानवरों को अपनी जिन्दगी में कभी देख पाते हैं औक्टा गोट क्रोईशिया में एक किसान के घर इस बकरी ने जनम लिया जो देखने में बहुत ही विचित्र थी और इस बकरी को देखकर यह किसान भी बहुत हैरान था क्यूंकि इस बकरी के आठ पैर थे इसलिए यह दृश्या देखकर किसान को अपनी आखों पर यकिन नहीं हो रहा था इस बकरी के आठ पैर ही नहीं बलकि इसमें नर और माधा दोनों के प्रजननंग थे इसलिए ऐसा माना जा रहा था कि यह जुड़वा बच्चे थे जो प्रजनन के समय आपस में जुड़ गए थे इस कुट्टे का नाम टॉबी है जिसका जनम दोनाक के साथ हुआ था जादे तरहलात में जब किसी जानवर का जनम एक्स्ट्रा बोडी पार्ट के साथ होता है तब उसका एक्स्ट्रा सारी रिकंग का रेसील नहीं होता लेकिन टॉबी की दोनो नाक का रेसील है यानि यह दोनो नाक से सूंग सकता है रे इस कुट्टे का मालिक है और जब यह कुट्टा सिर्फ एक महीने का था तब रे ने इसे गोद लिया था रे आवारा और अपाहिज कुत्तों को अपने घर में रखा करता था इसलिए रे ने टॉभी को नया घर दिया और रे के पास इसी वज़ा से टू नोस डॉग का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है फ्रोगी नाम के इस मेंडग के तीन सिरोड छे पैर है जिसका जनम अनवान सी कारणों से हुआ है जिसे ग्रीन अम्प्रेला नर्सरी के बगीचे में घूमता देखा गया था यह मेंडग बहुती अजीब और डरावना दिखाई देता है जिसे लोगों ने फ्रोगी नाम दिया है पिछले 200 सालों में कई म्यूटेंट मेंडग को देखी जाने की खबरे सामने आती रही है लेकिन किसी तीन सिर और छे पैर वाले मेंडग को देखना बहुत ही दुरलब है इस कुत्ते का नाम नभी है जिसका जनम बिना पैरों के हुआ था और लोगों को लगा था कि यह कुत्ता जल्द ही मर जाएगा लेकिन लाव रॉबिंसन और उसके पती ने इस कुत्ते को बचाने के लिए बहुत मेहनत की जिस वजह से आज यह कुत्ता जिन्दा है नभी आज 2 साल का हो चुका है जिसे अपने मालिक के साथ खेलना बहुत पसंद है क्यूंकि इन्होंने नभी को एक नई जिन्दगी दी है ब्रिटिस एक्वेरियम का देखबाल करने वाले लोगों ने हाल ही में इस आक्टोपस को खोजा है जिसका नाम हैंरी है जिसके 8 पैर होने की बजाए 6 है ब्लैक पुल सी लाइफ सेंटर में काम करने वाले लोगों ने देखा कि हैंरी बाकी ओक्टोपस से 2 फीट छोटा है इसलिए एक्वेरियंस इसे हैक्स अपस बुलाते हैं जो पृत्वी पर खोजा गया एक मात्र ऐसा जीव है ब्राइन नाम की यह बिल्ली यूके में रहती है जिसके 3 कान है और डॉक्टर अभी तक इस बिल्ली की बनावट को समझ नहीं पाए है फेरेरा इस बिल्ली की मालिक है जो इसे हॉस्पीटल ले गई और रिसर्च के बाद पता चला कि ब्राइन का तीसरा कान सिर्फ दिखावे के लिए है और यह सुनने का काम नहीं करता क्योंकि इस कान के अंदर कुछ भी नहीं है और डॉक्टर इस कान की वज़ा ब्रियान का बर्त डिपैक्ट बताते है इंटरनेट पर एक वीडियो वारल हो रही है जिसमें छे टांगों वाले इस सुवर को देखा जा सकता है सुवर की केवल चार टांगे होती है लेकिन इस सुवर का जनम छे टांगों के साथ हुआ है इस सुवर के एक्ष्टर पैर चलते समय सिर्फ लटकते रहती है और यहाँ चलने में इस सूर की कोई मदद नहीं करते यहाँ सिर्फ इसके पेट से नीचे लटकती हैं और इसके चलने में रुकावट डालती है ध्री आई काल्फ इस बच्छडे का जनम प्राकर्तिक कारणों की वज़ा से हुआ है और इस बच्छडे को देखकर हर कोई हैरान है इस बच्छडे का जनम साल 2014 को एक गाउ में हुआ था और लोग इस बच्छडे को सिवा के नाम से बुलाते हैं क्योंकि इसके माते पर तीसरी आँख है इस बच्छडे की मालिक कहती है कि यह एक चमतकार है और सिवजी की देन है जिस वज़ा से यह गाय तमिल नाडू में बहुत मसूर है और लोग इसकी पूजा करते हैं गोट विद थर्ड हॉन इस बच्री की खबरे लगातार सामने आ रही है जिसके तीन सिंग है और इसका तीसरा सिंग रीड की हड़ी से जुड़ा हुआ है जो बहुत ही दुलब है यह बहुत ही विचितर घटना है लेकिन ऐसा सच में हुआ है इस बच्री के बारे में हमें जाद जानकारी नहीं है लेकिन हम कह सकते हैं कि इस बच्री का तीसरा सिंग बर्थ डिफैक्ट का नतीजा है इसलिए यह बाकी बकरियों से बहुत अलग है इस गाय का जनम पेरू के एक गाउ में हुआ था और जनम के समय इस गाय के दो सिर्थे जिस वजह से यह गाय इंटरनेट पर बहुत वाइरल हुई थी इस गाय का जनम प्राकरती की देन है लेकिन इस गाय को देखकर गाउ में रहने वाले लोग हैरान रह गए थे इस गाय को लोग भगवान की देन मान रही है और इस गाय के दोनु सिर्थ बिलकुल सही काम करते हैं लेकिन दोसिर इस गाय के लिए बहुत भारी है इसलिए यह उठ नहीं पाती और इसके मालिक को इसे बोतल से दूद पिलाना पड़ता है दोस्तों क्या आपने कभी कोई ऐसा जानवर देखा है कमेंट करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें तो हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए अमेजिंग टॉप फाइव चैनल को